नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel GS Planet पर। आज से हम लोग करंट अफेयर्स की सेक्शन को शुरू करते हैं, जो पुरानी सीरीज़ थी उनको फिर से कंटिन्यू करते हैं। तो एक जून की न्यूज़ को आज हम लोग कवर करेंगे। तो इस बार हम लोग पहले सॉरी पहले जो है हम लोग वीकली करंट अफेयर्स को कवर करते थे, आज से हम लोग डेली वाइज जो भी इंपॉर्टेंट खबरें होंगी उनको कवर करेंगे। ना सिर्फ उन खबरों को कवर करेंगे बल्कि उन खबरों के पीछे के बैकग्राउंड को भी कवर करेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगी। तो आज एक जून 2021 के खबरों को हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले, और ये जो सीरीज होगी वो एक तरह से जो है क्वेश्चन फॉर्म में आपको दिया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है कि विश्व तम्बाकू दिवस, सॉरी यहाँ पे विश्व तम्बाकू दिवस है, वर्ल्ड नो टोबैको डे होगा। तो विश्व ना तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको हिंदी में ट्रांसलेट करना मुश्किल है, तो समझ लीजिएगा वर्ल्ड नो टोबैको मतलब कि इस बार टोबैको हम नहीं खाएंगे। तो इस तरह का एक संकल्प होता है, तो उसी के, के को प्रमोट करने के लिए, उसी आइडियोलॉजी को प्रमोट करने के लिए ये मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है? इकतीस मई, इकतीस मई, एक जून या उनतीस जून। तो ये प्रत्येक इकतीस मई को मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इकतीस मई को। तो इस न्यूज़ के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। World no tobacco day is observed around the world every year on thirty first May. दो हज़ार इक्कीस थीम इसका जो है, देखिए जब भी कोई दिवस मनाया जाता है तो उसका एक थीम होता है। तो इसका इस बार का थीम क्या था? कमिट क्विट। यहाँ पे क्विट लिखा नहीं है तो अपना आप लोग मेंटेन कर लीजिएगा। कमिट क्विट इस बार का जो है इसका शीर्षक था। कमिट क्विट का अर्थ होता है कि संकल्प करते हैं कि इस बार हम छोड़ देंगे। तो क्यों ये मनाया जाता है? तो पूरी दुनिया में आपको पता होना चाहिए कि टोबैको एक खतरनाक, एक नशीला जो है सेवन, नशीला जो पदार्थ है जिसे लोग सेवन करते हैं नशे के लिए, और इसका जो साइड इफ़ेक्ट होता है बहुत भयंकर होता है, वो कैंसर रूपी बीमारी को जन्म देता है। तो दुनिया में बहुत सारे लोग कैंसर से पीड़ित हैं टोबैको खाकर। तो world H W H O यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, वो प्रमोट करती है, लोगों को जागरूक करती है कि भैया कि टोबैको का सेवन ना करें। तो इसलिए ये मनाया जाता है ताकि जागरूकता फैलाया जा सके इस क्षेत्र में। डब्ल्यू एच ओ के बारे में देख लेते हैं, वो W H O United Nation की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। इसका काम ही यही है कि हेल्थ पैरामीटर्स, हेल्थ सेक्टर को कैसे प्रमोट किया जाए, उसकी जानकारी उपलब्ध करना, एक्सपर्टाइज को देना, मतलब हेल्थ से जुड़े हुए जो भी मुद्दे होते हैं वो पूरी दुनिया में उसको सही तरीके से संपन्न करने की जिम्मेदारी डब्ल्यू एच ओ की होती है। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा, स्विट्जरलैंड। इसकी स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। हेडक्वार्टर जिनेवा में है। जिनेवा स्विट्जरलैंड की अगर हम बात करें तो केवल डब्ल्यू एच ओ का ही नहीं, कई अन्य अंतर्राष्ट्रीय इंपॉर्टेंट संस्थाओं का हेडक्वार्टर है जिनेवा में, जिसमें W T O world trade organisation यानी विश्व व्यापार संगठन, डब्ल्यू एम ओ यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन विश्व मौसम संगठन, I T O, I T O मतलब इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय मतलब अंतर्राष्ट्रीय टेलीकॉम संगठन। तो इतने सारे संगठनों का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा में, आप देख लीजिएगा। तो आज पहला क्वेश्चन ही हो गया। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी हाल ही में पीएम केयर फंड से, हाल ही में पीएम केयर फंड से कोविड नाइन्टीन बीमारी से अनाथ हुए बच्चों को कितनी धनराशि की सहायता प्रदान करने की घोषणा की गई है? एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, पाँच लाख रुपए या दस लाख रुपए? तो इसका सही आंसर है दस लाख रुपए। अभी इस न्यूज़ के बारे में देख लेते हैं कि rupees ten lakh rupees, ten lakh rupees corpus fund for every child orphaned by, orphan का मतलब होता है अनाथ, तो ऑर्फेंड बाय कोविड नाइन्टीन। देखिए कॉर्पस का मतलब होता है एक मुश्त, एक तरह का ये फंड रहेगा, सेफ रहेगा। जब बच्चे, इसको और थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। The government on Saturday announced a special PM Cares for Children scheme for all those orphaned due to COVID-19, which will include a corpus of 10 lakh rupees for each child till he or she reaches 18। मतलब जब तक 18 साल तक का ना हो जाए वो बच्चा या बच्ची, तब तक ये 10 लाख रुपए सेव रहेंगे, ठीक है। और ये कब मिलेगा उनको? 18 साल के बाद उनको दिया जाएगा। किसको मिलेगा? कुछ ऐसे बच्चे जो इनके माता या पिता या माता पिता में से कोई, माता पिता दोनों या माता पिता में से कोई या उनका कोई गार्जियन, उनकी डेथ कोविड नाइन्टीन से हुई है, ठीक है। तो पीएम केयर फंड आप लोगों को पता होना चाहिए पीएम केयर के बारे में। पिछले साल जब कोविड नाइन्टीन का संकट देश में फैला था तो बहुत सारे लोगों ने जो है प्रधानमंत्री के आह्वान पर, उनकी अपील पर पीएम केयर पर दान किया था। तो बहुत सारे पैसे इसमें इकट्ठा हुए थे। तो उन पैसों के माध्यम से कोविड नाइन्टीन से आने वाली चुनौतियों के समाधान के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, तो इसकी फंडिंग इससे की जा रही है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। तो देख लेते हैं, और बाकी हिंदी में भी है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने युवा योजना की घोषणा की है, इसका उद्देश्य क्या है? Which recently central government has announced a new scheme named Yuva, which of the following objective is? Olympic खेलों के लिए मजबूत खिलाड़ी तैयार करना, विज्ञान क्षेत्र में मेधावी छात्रों को तैयार करना, देश में 75 चुनिंदा लेखकों का चुनाव करना, देश में उद्यमशीलता को बढ़ावा देना। इसका सही आंसर है तीसरा, देश में 75 लेखकों का चुनाव करना। अभी ये क्या है देख लेते हैं। Centre launches Yuva scheme to mentor budding writing. But budding का मतलब होता है जो अभी तैयार हो रहे हैं, अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है। तो पीला जो सेक्शन है उसको पढ़ लेते हैं। The government today launched Yuva prime minister scheme for mentoring young authors. मतलब प्रधानमंत्री ने युवा स्कीम की घोषणा की है जिसका उद्देश्य है कि वो यंग ऑथर्स को मेंटर करे। मेंटर का मतलब कोच करना, कोच करना मतलब उनको एक तरह से ट्रेनिंग करना, उनको ट्रेन किया जाएगा। एक author an author mentorship programme to train 75 selected young and budding authors. 75 युवा लेखकों को इसमें मेंटर किया जाएगा, समझ में आया। और उनकी एज क्या होनी चाहिए? Below thirty years of age, मतलब 30 साल से कम उनकी आयु होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन सकता है, घुमा के प्रश्न बनेगा कि अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने युवा स्कीम की घोषणा की है जिसमें 75 लेखकों को ट्रेन किया जाएगा, मॉनिटर मेंटर किया जाएगा। उनकी आयु समूह क्या होनी चाहिए, 25 से कम, 20 से कम, 30 से कम, 35 से कम। तो ध्यान दीजिएगा 35 से नहीं 30 से कम होना चाहिए। बाकी और न्यूज़ है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, और चीज़ें पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने जल जीवन मिशन के अंतर्गत मध्य प्रदेश को कितनी धनराशि का भुगतान किया है? तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इंपॉर्टेंट है जो जल जीवन मिशन, इसको कवर करने के लिए मैंने ये क्वेश्चन दिया है। फिर फिलहाल इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो मध्य प्रदेश को इस मिशन के अंतर्गत केंद्र सरकार ने 5117 करोड़ रुपए देने का जो है भुगतान करने की घोषणा की है, मतलब दे दिया है, भुगतान किया है। ये क्या है, क्यों है, देख लेते हैं। देखिए, centre allocates 5117 crore to Madhya Pradesh under Jal Jeevan mission. अभी प्रश्न उठता है कि भी एक ये क्यों दिया गया है, तो इसके बारे में आपको जानना होगा। सबसे पहले इस मिशन को जानते हैं। तो जल जीवन मिशन नाम से ही लग रहा है कि जल के उपलब्धता के बारे में बात की जा रही है। जल जीवन मिशन की घोषणा 2019 में की गई थी। ये भी क्वेश्चन बन सकता है, कब घोषणा हुई थी जल जीवन मिशन की? 2019 में। ये केंद्र की योजना है। इस मिशन का उद्देश्य 2024 तक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न बनेगा, जल जीवन मिशन के अंतर्गत लोगों को पाइप से जल उपलब्ध कराने की घोषणा की गई है। इसका लक्ष्य क्या है, कब तक पूरा किया जाएगा? 2024 तक हर घर को पाइप से कनेक्शन दिया जाएगा। पाइप से कनेक्शन का मतलब होता है कि देखिए, शहरों में तो पाइप कनेक्शन होता है, गांव में अभी भी पाइप कनेक्शन नहीं होता। वो लोग हैंड पंप, कुआं या और भी जो परंपरागत जल स्रोत है उनके द्वारा वो अपनी जल की आपूर्ति करते हैं, वाटर की अपनी रिसोर्सेज को फुलफिल करते हैं। तो उसमें काफ़ी समस्या आ रही है। तो इसलिए भारत सरकार की एक योजना है कि 2024 तक सभी घरों में पाइप कनेक्शन दे दिया जाए। इसका एक नारा ये है, हर घर हर हर घर नल से जल, हर घर नल से जल, ये इसका नारा ही है। यह मिशन प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर पानी की आपूर्ति कराएगा। ठीक है, तो योजना समझ में आ गई। अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मंत्रालय, किस मंत्रालय के द्वारा, तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा ये लागू किया जा रहा है। उसके मंत्री कौन है? इसके केंद्रीय मंत्री हैं श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी। तो ये भी प्रश्न बन सकता है, जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत जी। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि भैया क्यों पैसा दिया गया है मध्य प्रदेश को ही क्यों? ऐसा नहीं है, हर एक राज्य को दिया जाएगा। पहले देखिए, ये एक तरह से सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। क्या है ये? सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना। जितने भी केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाएं होती है उसमें क्या होता है, कुछ पोर्शन केंद्र खर्च करती है और कुछ पोर्शन स्टेट खर्च करती है। तो जैसे इस योजना की बात अगर करें तो इस योजना में फिफ्टी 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 परसेंट और फिफ्टी परसेंट का जो है स्कीम लागू किया गया है। मतलब केंद्र सरकार 50 प्रतिशत खर्च करेगी और स्टेट गवर्नमेंट उसे 50 प्रतिशत खर्च करेंगे, दोनों मिलकर इस योजना को लागू करेंगे। तो केंद्र जितना भुगतान करेगा राज्यों को, उसी हिसाब से वो अपना इस योजना को लागू करेंगे। इसी के ध्यान, इसी को ध्यान देते हुए केंद्र ने मध्य प्रदेश को 5117 करोड़ रुपए का आवंटन किया है, हर एक राज्य को दिया जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन, बाकी ये पढ़ लीजिएगा जो है मध्य प्रदेश के बारे में जान लीजिए। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, मुख्यमंत्री मामा जी हैं शिवराज सिंह चौहान जी, आनंदीबेन पटेल जी इसके गवर्नर हैं, ठीक है। जल जीवन मिशन के बारे में ये पढ़ लीजिएगा, कुछ खास नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं, एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, जितना ही पूछा जाएगा मैंने बता दिया। अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में सैंग इन हुंग ने सबसे तेज माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। देखिए जब भी एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट चंकी चाट मसाला नहीं, हाँ माउंट एवरेस्ट की बात कर रहे हैं। माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट कहाँ है? नेपाल में है। नेपाल में इसकी हाइट कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर। कभी ये कितना हुआ करता था? आठ हज़ार आठ सौ पचास हुआ करता था, अब थोड़ा सा घट गया। तो माउंट एवरेस्ट पर जब भी कोई पर्वतारोही चढ़ाई करता है या रिकॉर्ड बनाता है वो एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन्होंने सबसे तेज रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। सैंग इन हुंग ये किस देश की है? तो ये हांगकांग की है। कहाँ की है? हांगकांग की। तो न्यूज़ देख लेते हैं थोड़ा सा। ये महिला है, इन्होंने जो है दूसरे तरफ से भी प्रश्न आ सकता है कि इनका नाम ही पूछ लिया जाए, ठीक है। Hong Kong mountaineer Sang Yin Hung, ये हांगकांग की है। अब देख लेते हैं हांगकांग के बारे में, थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हांगकांग की लोकेशन आपको दिख रही होगी, ये भारत है आपको, ये चीन है, चीन के जस्ट नीचे ये छोटा सा देश है, बहुत छोटा सा, एकदम बुच्चू सा देश है, छोटा सा देश है। ध्यान दीजिएगा, हांगकांग बहुत सारे लोग जो है इसे चीन का ही मान, भाग मानते हैं। एक्चुअल हुआ क्या था कि उन्नीस सौ सत्तानवे तक यहाँ पर हांगकांग में ब्रिटेन का उपनिवेश था। ब्रिटेन का उपनिवेश का मतलब ब्रिटिश राज हुआ करता था, जैसे भारत पर ब्रिटेन ने राज किया तो वैसे हांगकांग पर। तो उन्नीस सौ सत्तानवे जाते जाते जब स्वतंत्र हो रहा था तो हांगकांग को सौंप दिया गया किसको? चीन को। तो चीन को कुछ शर्तों पे सौंपा गया था कि ये ये चीज़ें होंगी, इन चीज़ों पर हांगकांग की अपनी जो सरकार होगी वो निर्णय लेगी, बाकी सारी चीज़ें चीन निर्णय लेगा। तो इस तरह से एक कंटेशुअस यानी विवादित निर्णय लेकर देकर वो चल दिए। भाई इनका काम है, ब्रिटेन जहाँ से भी जाते थे रायता फैला के जाते थे। भारत पाकिस्तान भी कश्मीर का रायता आज भी फैलाया हुआ है। तो हांगकांग को भी कुछ ऐसा है, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव क्लॉज लगा के चल दिए। तो चीन का कंट्रोल है हांगकांग पर, समझ में आया। हांगकांग कोई स्वतंत्र देश नहीं है, इसका चीन का कंट्रोल है। हालांकि चीन के मुकाबले हांगकांग में काफ़ी कुछ सुविधा दी गई है, ठीक है, क्योंकि एक, एक पूरी तरह से ये बिजनेस कंट्री है। और दूसरी बात क्या है, यहाँ हांगकांग में अभी भी डेमोक्रेसी के लिए रेवोल्यूशन, क्रांतियाँ, आंदोलन चलती रहती हैं। तो ये हांगकांग के बारे में हो गया।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन आज का। आज ही आ, हाल ही में, ये आज नहीं, हाल ही में प्रकाशित हुई पुस्तक सावरकर अ कंटेस्टेड लेगेसी 1924 से 1966, ये पूरी पुस्तक का नाम है, कि लेखक कौन है? अमिताभ घोष, अरुंधति रॉय, विक्रम संपत या शशि थरूर? तो सही आंसर क्या है? विक्रम संपत। विक्रम संपत जी ने पुस्तक को लिखा है, देख लेते हैं। तो विक्रम संपत ने ये पुस्तक लिखा है। ये सावरकर की जो लाइफ है 1924 से लेकर उन्नीस सौ छियासठ के बीच की जो उनकी लाइफ थी उस पर प्रकाश डाला इन्होंने, उनके लाइफ के इम्पोर्टेंट सेगमेंट को कवर किया है। वीर सावरकर जी के बारे में जान लेते हैं। विनायक दामोदर सावरकर, इन्हें स्वतंत्र वीर सावरकर या वीर सावरकर भी कहा जाता है। ये आज़ादी के जितने भी स्वतंत्रता सेनानी थे, जितने भी महापुरुष हैं, उनमें से सबसे विवादित महापुरुष हैं। विवादित महापुरुष यह है कि दो तरह की आइडियोलॉजी भारत में है। जो वामपंथ है, वामपंथ मतलब समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, किसी दिन समझाऊंगा, या लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी है या लिबरल आइडियोलॉजी वाले जितने हैं वो इनको विलेन की तरह देखते हैं। और जितने भी दक्षिणपंथी हैं, दक्षिणपंथी जैसे भाजपा, आरएसएस, बजरंग दल, हिंदू युवा वाहिनी, ये सब दक्षिण पंथ वालों के लिए विनायक दामोदर सावरकर जी हीरो हैं। तो मेरे नज़र में क्या है ये जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं क्या मानता, मैं उनको न्यूट्रल तरीके से देखता हूँ। इनका जो लाइफ है वो दो तरीके से है। पहला जो फेज चलता है, <clears throat> पहले इनके जन्म के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए 28 मई अठारह सौ तिरासी में इनका जन्म हुआ। कहाँ हुआ था इंपॉर्टेंट नहीं, 28 मई अठारह सौ तिरासी में होता है। तो 28 मई को ये रिलीज हुई थी बुक उनके जन्म दिवस पर। दूसरी बात क्या है कि जब इनका जन्म हुआ तो ये लंदन में इनकी शिक्षा हुई और ये एक एथीस्ट थे, नास्तिक थे, लेकिन कट्टर हिंदू थे, नास्तिक और कट्टर हिंदू थे। हिंदू इन्होंने एक सांस्कृतिक शब्द माना था, कोई रिलीजियस नहीं माना था, कल्चरली माना था। ये बौद्ध जैन को भी हिंदू ही मानते थे, ठीक है। तो इनकी अपनी आइडियोलॉजी थी। तो शुरुआत में जब ये आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे तो बहुत ही क्रांतिकारी तरीके से इन्होंने अपनी बातें कही और कुछ हिंसक घटनाओं में भी इनका प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष हाथ रहा, ऐसा आरोप लगा। और इसके आधार पर इनको जो है पचास साल की जेल हो गई थी। एक मर्डर केस में इनको पचास साल की जेल हो गई थी। पचास साल की जेल होने के बाद काफ़ी दिन तक ये जेल में बंद रहे। और जो जेल कहाँ थी, सेलुलर जेल थी, अंडमान निकोबार। तो सेलुलर जेल जिसे हम काला पानी के नाम से जानते हैं, तो इनको काला पानी की सज़ा हो गई थी पचास साल की। बीच में क्या हुआ, लगभग पंद्रह बीस साल तक ये जेल में थे। उसके बाद इन्होंने क्या लिखा, माफ़ीनामा लिखा ब्रिटिश सरकार को। और ये जो घटना थी यही सबसे ज़्यादा विवादित मानी जाती है। कुछ लोग उनको कहते हैं कि इन्होंने माफ़ी मांग ली थी, ठीक है। माफ़ी थी क्या थी ये अब उस समय का इतिहास जाने, लेकिन ये बात सच है कि इन्होंने माफ़ीनामा लिखा था। एक पिटिशन जो है फाइल किया था कि भैया कि हमें आ, आप जेल से छोड़ दीजिए, हमें काले पानी से आज़ाद कर दीजिए और हम आपके वफादार बन के रहेंगे, ये लिख के उन्होंने दिया था। मतलब ब्रिटिश सरकार के खिलाफ किसी भी तरह की बातें ये नहीं करेंगे। फिर जब ये छूट कराते हैं यानी उन्नीस सौ चौबीस, यहाँ से जब उन्नीस सौ छियासठ तक जब भी ये जीतते हैं, इन्होंने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ एक भी आंदोलन नहीं किया था। इसीलिए विनायक दामोदर सावरकर जी के दो पक्ष हैं, एक 1924 के पहले वाला और एक 1924 के बाद वाला। तो 1924 के बाद वाला इनका केवल एकमात्र जो कंसेप्ट था वो हिंदू राष्ट्र की तरफ, और इससे मिलते इसको बढ़ाने के लिए उन्होंने 1928 में एक पुस्तक लिखा था हिंदुत्व। हिंदुत्व की आइडियोलॉजी इन्होंने दिया था। हिंदुत्व की आइडियोलॉजी का मतलब ये है कि भारत स्वतंत्रता के बाद एक हिंदू राष्ट्र होगा जिसमें हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख होंगे, मुस्लिमों के लिए अलग राष्ट्र होना चाहिए। तो मुस्लिम लीग और इनकी आइडियोलॉजी लगभग लगभग एक दूसरे की विपरीत थी, लेकिन दोनों सेम चीज़ चाहते थे, दोनों बंटवारा चाहते थे, लेकिन लेकिन मुस्लिमों के लिए अलग और हिंदुओं के लिए अलग चाहते थे। तो हो गया। अब आप और ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं इनके बारे में, ठीक है। तो ये आज के क्वेश्चन थे। तो आज हमने छः क्वेश्चन को कवर किया, इनको देख लीजिएगा, कहीं कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर बोलिएगा, मैं उसे कवर करने की कोशिश करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा, ठीक है। Thank you, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।